धरती के कण कण में हो समाये, जय जय सारे जग के लोग करें। लीला है न्यारी नंदी की सवारी, भांग धतूरे का भोग करे। भस्म रमाते हैं कंदमूल फल खाते, तन पर बाघांबर का वेश किया है, त्रिनेत्रधारी के खेल है निराले। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आप सभी पर भोलेनाथ की कृपा सदा बनी रहे। हिंदू कैलेंडर के अनुसार साल भर में कुल बारह शिवरात्रि आती हैं, जिनमें से दो सबसे खास होती हैं। एक महाशिवरात्रि जो फाल्गुन महीने में धूमधाम से मनाई जाती है और दूसरी sawan shivratri जो कि सावन के महीने में आती है। sawan shivratri भगवान शिव के भक्तों के लिए खास महत्व रखती है, जिसे भक्त बड़ी धूमधाम के साथ मनाते हैं। इस दिन भक्त कांवड़ में गंगा जल लाकर फिर शिवलिंग का अभिषेक करते हैं। कहते हैं कि भोलेनाथ बहुत दयालु हैं, एक लोटा गंगा जल या सादा जल से ही प्रसन्न हो जाते हैं। फिर भी भगवान भोले के भक्त उन्हें मनाने का पूरा प्रयास करते हैं। सावन के महीने में की गई पूजा भगवान शिव को सबसे जल्दी प्रसन्न करने वाली पूजा है। हालांकि जिन भक्तों की सामर्थ्य ना हो वो उपवास ना रखें, लेकिन जिनकी सामर्थ्य हो वो इस महीने में पड़ने वाली सभी विशेष तिथियों पर उपवास रखें। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सावन महीने में आने वाली sawan shivratri के बारे में। वैसे तो पूरा ही महीना भगवान शिव को समर्पित होता है, भगवान की पूजा करने के लिए शुभ माना जाता है, लेकिन sawan shivratri का अपना अलग ही महत्व है। ऐसी मान्यता है कि आज के दिन ही भगवान शिव ने देवी पार्वती से विवाह किया था, इसलिए सावन के महीने में भगवान शिव के भक्त भगवान का आशीर्वाद पाने के लिए sawan shivratri का व्रत रखते हैं और इस दिन रात के समय यानी चार पहरों में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा करते हैं। जिन भक्तों के लिए चार पहरों की पूजा करना संभव ना हो, वे आज शिवरात्रि को प्रदोष काल के समय में भी भगवान शिव का पूजन कर सकते हैं। शिवरात्रि के दिन सारा दिन उपवास रखा जाता है और अगले दिन सुबह सूर्योदय के बाद व्रत का पारण किया जाता है। इस शुभ दिन पर महादेव की पूजा करने के लिए कुछ जरूरी पूजन सामग्रियों को आप अवश्य शामिल करें, जैसे कि पांच तरह के फल, पांच मिठाई, भांग, धतूरा, बेलपत्र, शमी पत्र, बेर, गुलाल, सफेद चंदन, दक्षिणा, गन्ने का रस, गाय का कच्चा दूध, गंगा जल, पंचामृत, शुद्ध घी, शहद और इसके अलावा दूध, दही, कपूर, धूप, दीप। माँ पार्वती के लिए श्रृंगार की सामग्री भी जरूर रखें। इनमें से जो भी सामग्री आपको मिल जाए उससे आप सच्चे मन से भगवान शिव का पूजन करें। सावन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि इस बार दो अगस्त शुक्रवार को दोपहर तीन बजकर अट्ठाईस मिनट से शुरू होगी और तीन अगस्त शनिवार को दोपहर तीन बजकर पचास मिनट पर समाप्त होगी।
चतुर्दशी तिथि पर यानी शिवरात्रि पर भगवान शिव की पूजा उस दिन की जाती है जिस दिन रात के समय भगवान शिव की पूजा का शुभ मुहूर्त भी प्राप्त हो रहा हो। और पूजा के ये चारों शुभ मुहूर्त केवल 2 अगस्त शुक्रवार को ही प्राप्त होंगे, क्योंकि अगले दिन शनिवार को दोपहर में ही तिथि समाप्त हो रही है। इसलिए इस बार 2 अगस्त शुक्रवार को ही sawan shivratri का व्रत रखा जाएगा। इस दिन सुबह और शाम विधि विधान से भगवान का पूजन करना चाहिए। 2 अगस्त शुक्रवार को प्रदोष काल का समय शाम छह बजकर अट्ठारह मिनट से सात बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त में भी आप भगवान शिव का पूजन करें। वैसे तो चार मुहूर्तों में पूजा करने का विधान है, यदि आप चार मुहूर्तों की पूजा ना कर पाएं तो प्रथम पहर और अंतिम पहर में भी पूजा करके व्रत का पुण्य या चारों पहर की पूजा का पुण्य प्राप्त किया जा सकता है। तो ये चार पूजा के शुभ मुहूर्त हैं, जिसमें प्रथम पहर रहेगा शाम सात बजकर ग्यारह मिनट से रात नौ बजकर उनचास मिनट तक। पूजा का दूसरा पहर रात नौ बजकर उनचास मिनट से मध्यरात्रि बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। पूजा का तीसरा पहर रात बारह बजकर सत्ताईस मिनट से तीन अगस्त शनिवार की सुबह तीन बजकर छह मिनट तक रहेगा। पूजा का चौथा और अंतिम पहर तीन अगस्त शनिवार को सुबह तीन बजकर छह मिनट से पाँच बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। ऐसी मान्यता है कि प्रथम पहर में दूध से, दूसरे में दही से, तीसरे पहर में घी से और चौथे पहर में शहद से शिवलिंग का अभिषेक किया जाता है। शिवलिंग की पूजा आप चाहें तो अपने घर के आसपास के मंदिर में जाकर कर सकते हैं या घर पर ही पार्थिव शिवलिंग बनाकर भी पूजा आप कर सकते हैं। शिवरात्रि व्रत का पारणा अगले दिन यानी तीन अगस्त शनिवार को सुबह पाँच बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर उनचास मिनट के बीच में किया जाएगा। व्रत का पारणा करने से पहले भी आपको शिवलिंग पर कम से कम एक लोटा जल अर्पित करके धूप दीप जलाकर और भगवान को खीर का भोग लगाकर या मौसमी फल मिठाई का भोग लगाकर उसी का सेवन करने से करना चाहिए। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी।